वेल्कम बेक टो डेशी स्पार्क आज के इसबिडियो में हम अपने सेकंड हेंड कार के स्कुछ को आगे बढ़ाते हुए एक और काले करा है आज के इस विडियो में हम एक लोवजट कार के ओपर बात करेंगे जोकी एजली सेकंड हेंड मार्कें लेवाल है सो आधे shift भाद कर रहें जी जो कि मौथ जिन का थार्डREY जैनरेरीचन कार धा जिसको मौथ निदो सर्च छे में लोंच गिया था जैन इस्टेशियो लोंच के बाद क cannon नहीं गया ता इस 74 VHP का power और 84 Neutrimiton का torque प्रोड्यूस करता है यह अपने 35 L के fuel tank से कही ना कहीं आपको 16 से लेकर 8 के बीच में बट्रोड में mileage निकाल देती है अगर CNG में बात करें तो जैन इस्ट्यूलों CNG में काफी successful है क्योंकि इसमें CM2CM Wagner का ही engine है So CNG में अगर हम बात करें तो जैन इस्ट्यूलों कहीं ना कहीं 20 से लेकर 25 के बीच का mileage easily निकाल देती है 2010 से लेकर 2014 के बीच में जैन इस्ट्यूलों में 1 लिटर का case reach engine आता था जो की auto, ketan और martis उचकी वैगनार इन में भी आता था So 2010 से लेकर 2014 के बीच का journey still है यह काफी अच्छी कार है अगर हम budget के बारे में बात करें तो आपको यह 2010 से लेकर 2014 के बीच का journey still हो कहीं ना कहीं आपको 1 लाग के under under budget में मिल जाएगा काफी अच्छी condition में मिल सकता है आप So जिन भाई साब का budget काफी लो है और जिनको एक family car चाहिए काफी अच्छा कार चाहिए और जिनको एक AC car चाहिए जिसका maintenance काफी डाउन हो तो भी आप मारती सुचकी एक best option है अगर मारती सुचके में आपको जन इस्टूले मिल जारा तो भाई इसका maintenance काफी डाउन है और प्लस ये एक tall body design का car है तो आपको height में कोई issue नहीं होने वाला है Space काफी अच्छा है इसका interior भी काफी अच्छा है similar gen की तरह car है लेकिन इसका जो height है वो वेगनार की तरह है So overall car काफी अच्छा है जिस भाई का budget 1 lakh से down है और जिनको एक CNG या petrol car चाहिए तो आप जन इस्टूलो को अपने budget में देख सकते हैं Safety में बस आपको इसमें seatband मिलेगा ABS airbag नहीं आता था उस टाइम पे So भाई जनी studio में कुछ मताने लाएक खास नहीं है अगर आप जनी studio लेने जा रहे है तो आप इसका engine थोड़ा चेक कर लेना अच्छे से car का condition देख लेना Scratches वगारा नहीं है या इसका body कैसा है अगर सब कुछ overall ठीक ठाक रहेगा और car जादा time से CNG पर ना चली हो आप ऐसी गाड़े ढूड़ना और एक लाख के अब जट में आपको ऐसी car easily मिल जाएगी अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो आप वीडियो को लाइक कर दे चनल को सब्सक्राइब कर दे धन्य बाद